लेडी इसरी टीवी रिपियर में आज बताएंगे दोस्तों पैनल रिपियर मेरा क्लास चल लहा है पैनल रिपियर में बताएंगे कोई भी टीवी है चाहे नारमल टीवी हो चाहे स्मार्ट टीवी हो चाहे एंड्राइट टीवी है कोई भी टीवी है उसको हम कैसे पता लगा सकते हैं कि हमारी वह कितनी बोल्ट की पैनल है 3.3 बोल्ट की पैनल है कि 5 बोल्ट की पैनल है कि 12 बोल्ट की पैनल है हम कैसे पता लगा सकते हैं कि हमारी कितनी बोल्ट की पैनल है बिना देखे आज मेरा यही कलास रहेगा आप लोग अगर यह वीडियो देख लेंगे तो आप लोगों को पता चल जाएगा भीना वॉल्टेज ना पे यह हमारी जो पैनल है पैनल हमारी कितनी बोल्ट की है तो पैनल में हमारी कौईल लगी होती है हमारी पैनल कौन सी है चाहे नारमल टीवी हो चाहे समार्ट टीवी हो चाहे अंड्राइट टीवी हो कोई भी टीवी है इसको हम देखकर अराम से पता लगा सकते हैं जो हमारी पैनल है पैनल हमारी कितनी बोल्ट की है यानि 3.3 बोल्ट की है कि 5 बोल्ट की है कि 12 बोल्ट की है क को देखकर हम पता लगा सकते हैं, आज का मेरा वीडियो इसी पर रहेगा, अगर आप लोग ये वीडियो देख लेंगे तो आप लोगों को पता चल जाएगा, बिना voltage ना पे आप लोग coil को देखकर पता लगा सकते हैं यह हमारी कितनी bolt की panel है देखिए जो coil लगी होती है देखिए आपके screen पर देखाई दे रहा है जो coil है यही coil है इसी coil से हम पता लगा सकते हैं जो हमारी coil लगी होती है buck converter में भी यूज़ किया जाता है और boost converter में यूज़ किया जाता है देखिए जो coil होती है coil का मतलब क्या है अगर हमारी buck converter और boost converter बनाना है तो उसमें coil लगेगा यानि बिना coil का हमारा buck converter और boost converter नहीं बनेगा यानि panel में जो हमारी buck converter और boost converter बनती है DC to DCIC के internal bug converter और boost converter होता है अगर bug converter और boost converter DC to DCIC से लेना है तो दो coil लगेगी अगर bug converter बनाना है तो एक coil उसका लगेगा अगर boost converter बनाना है तो एक coil उसका लगेगा यानि coil के हिसाब से हम पता लगा सकते हैं जो panel है हमारी कितनी bolt की है बिना नापे हम पता लगा सकते हैं, अगर ये वीडियो आप लोग देख लेंगे, आप लोग पता चल जाएगा कि हमारी जो पैनल होती है, पैनल में कैसे पता लगा सकते है, क्वाइल को देखकर कि हमारी कितनी बोल्ट की पैनल है, चलिए, देखिए अपने स्क्रीन पर, कितनी बोल्ट की है, देखकर, यानि पैनल को खोल कर, क्वाइल को देखकर आराम से पता कर सकते हैं, कि हमारी जो पैनल है, पैनल हमारी कितनी बोल्ट की है, विना बोल्टेज नापे हम पता लगा सकते हैं, कि हमारी जो बी सी सप्लाई पैनल की है, वह कितनी होगी, यानि य सबर इसी भी पैनल में नार्माल कुछ दो सब्सक्रिद्फ इसां सब्सक्राइब वाल होगी होगी तो उसमें समझ जाये कि यह क्वाइल जो हमारी है भग कनवर्टर का और जो दूसरी क्वाइल होगी वह हमारी बारे बोल्ट की होगी यानि आप देखकर आराम से पता लगा सकते हैं कि जो दो coil वाली होगी वह 12V कि होगी। क्यों? क्योंकि देखिए एक joint coil होगी हमारी 3.3 volt की होगी और यह दूसरी coil होगी हमारी 12V की होगी यानि बग कनोटर द्वारा डिशी टुडिशी आइसी के इंटरनल बग कनोटर द्वारा 3.3 वूलट बनाए जाएगा और जो एक 3.3 बोल्ट भी बनाए जाएगा बग कनवटर दोरा जो बुष्ट बोल्टिज बनाए जाएगा ABDD यह कॉआल के दोरा ही बनाए जाएगा देखिए आज का मेरा कलास इसी पर रहेगा यह वीडियो मिस मत करिएगा अगर आप लोग यह वीडियो देख लेंगे आप लोगों को पता चल जाएगा कि बिना बोल्टिज ना पर आप पैनल में पता लगा सकते हैं कि यह हमारी कितनी बोल्ट की पैनल है आज का कलास मेरा इसी पर रहेगा अब देखिए मिनिमम आपको समझाने के लिए सुरू से बाताना जरूरी है अभी आप लोग समझ पाएंगे देखिए पैनल होती है, पैनल हमारी तीन परकार की होती है, एक 3.3 बोल्ट की पैनल होती है, एक 5 बोल्ट की पैनल होती है, एक 12 बोल्ट की पैनल होती है, पैनल पर ही हमारी निर्भर करेगी कि कोईल कितनी होगी, देखिए, अगर हमारी 3.3 बोल्ट की पैनल है, यह सर्किट, आपके सा में कोई भी इंटर्न पहले कज Dare?' इसको इंटर्णल में सदَّराण रूप में चहींए उस हिसाब से इंड़क्टर कॉयल लगा हो सकते है। नहीं लगा हो सकता है। लेकिन बग कनवेटर और बुश्ट कनवेटर does the coil करी। लेकिन तो सब्सक्राइब अगर तो डेक होसी किसे signal हो थे होसकता है। तो company जो होगी, अपने अनुसार, जिस हिसाब से boost voltage, हमारी ABDD voltage generate करना होगा, उस हिसाब से theory में ओगा, ये current IC में inbuilt कर दिया होगा, अगर आपको सामने coil दिखता है, तो हो सकता है हमारी उस circuit में ज्यादा voltage की हो सकता हो, यानि ABDD जो voltage होगी, ज्यादा voltage की हो सकता होगी, इसलिए coil लगा हो सकता है, यानि 3.3V में आपको ज्यादा की समें देखने को मिलेगा, coil आपको देखने को नहीं मिलेगा, ये कभी panel में कोई भी coil देखने को नहीं मिलेगा, अगर ये को कोई देखने को मिलता है, ABDD voltage बर समझ जाए, ये circuit में ज्यादा voltage औरेज करने के लिए चाहिए यानि ABDD से ही BGH voltage बनाए जाता है, यानि smooth है, करके यानि ज्यादा voltage average करना है, उससाब से यानि circuit में inbuilt में दिया गया होगा, और देखिए जो दूसरा होता है, जो दूसरा हमारी होती है, 5 volt की panel होती है, ये जो हमारी 5 volt की panel होती है, इसमें भी हमारी एक coil लगी होगी, देखि देखने को मिलेगी, 5 volt पैनल में आपको एक coil देखने को मिलेगी, और या boost voltage ABDD पर मिलेगी, बनाने के लिए इस coil की जरूइत होगी, और देखिए जो आपके screen पर देखाई देरा है, ये 12 volt, 12 volt की panel में हमारी 2 coil लगी होगी, अगर कोई भी TV हो, चाई smart TV हो, चाई android TV हो, चाई VDD के लिए लगा होगा, और जो दूसरा लगा होगा, हमारी ABDD के लिए लगा होगा, या दिसी टु डिसी के internal बग कनवर्टर दवारा हमारी 3. 3V VDD voltage, जनरेट किया जाएगा और डिसी टू डिसी ऐसी के इंटर्नल भुष्ट कर नोटर दोबरा हमारी एविडिडी बोल्टे जनरेट किया जाएगा यह क्वाइल जो होगी बिडिक लिए लगी होगी और दूसरी क्वाइल लगी होगी इसके बारे में आपको मैं पूरा बताने जा रहा क्यों लगी होगे यानि यह कोल का मतलब कर आयाकिरीस मेंऔर क्वाइल में लगा है और बारे बॉल्ट में दो whole क्यों लगा है इसका पूरा इसे यह कैसे बनेगा इसनी संबाइल में किसी ब्युस्ग लगा है किसी में लगा है 5 बोल्ट में होती है और 12 बोल्ट के लिए दिया जाएगा या नी 3.3 भल्ट पर दे दिया जाएगा यानि जो BDD supply होती है टिकुन IC की BCC supply होती है यानि 3.3 volt बनाने के लिए ही निर्भर करेगी कि हमारी coil कितनी होगी पैनल में अगर हमारी जो 3.3 volt की पैनल है तो डेरेट हमारी BDD supply 3.3 volt से हो जाएगी और देखिए अगर 5 volt की पैनल है तो उसमें क्या होगा एक regulator लगाकर हमारी 3.3 volt जनरेट कर लिया जाएगा जिसकी वजह से एक कॉयल होगी और जो 3.3 volt की पैनल है यानि जो ability boost voltage चाहिए जिस हिसाब से circuit में जनरेट होती है, कम्पनी अपने अनुसार circuit को जिस हिसाब से धिरी के जिस हिसाब से manage करना होता है, उस हिसाब से circuit में बनाया हो सकता है लेकिन आपको 100 में 100 के ज्यादा देखने को मिलेगा 3.3 volt के पैनल में आपको कोई भी नहीं देखने को मिलेगा, अगर कोई भी एकाद क क्वाइल देखने को मिलता है तो आप जान जाईए कि यानि सर्कृट में ज्यादा बोल्टेज स्मूथ की जरूरत है जिससे बीचीज बोल्टेज बनाकर हमारी पिच्चर बनाई जाएगी और देखिए जो 5コalties के पैनल में आपको देखने को मिलेगा क्या होगा एक को देखने मिलेगा और यानि जो 5 ऐक रिगुलेटर लगा कर हमारी 3353 बना लिया जाएगा जिसकी वजह से हमारी एक क्वाइल ये वीडेडी का लगेगा और देखिए जो बारे बोल्ट की हमारी पैनल होती है इसमें दो क्वाइल क्यों लगता है उसकी वज़ाई देखिए ये जो फाइब बोल्ट था फाइब बोल्ट से हमारी 3.3 बोल्ट एक रिगुलेटर लगाकर बना दिया गया और ये जो 3.3 बोल बनाएंगे तो ज्यादा हमारी हीट जनरेट करेगी इसलिए डिसी टू डीसी आइसी के इंटर्नल यानि जो कंपनी होती है अगर बारे बोल्ट की पैनल है उस हिसाब से डीसी टू डीसी आइसी के इंटर्नल वग कनवर्टर और बुष्ट कनवर्टर रहता है जिसे सबसे बनाती है अगर बारे बोल्ट की पैनल होगी तो बीड़ी सप्लाई यानि 3.3 बनाने के लिए हमारी क्या होगा डीसी टू डीसी आइसी के इंटर्नल वग कनवर्टर द्वारा हमारी 3.3 बनाए जाएगी जिसकी वजह से हमारी एक क्वाइल लगेगी बग कनवर्टर और बड़ा बॉट लेशनी आँ को डिसक्रिप्शन में मिल जाएगी जाकर देख सकते हैं वग कनवर्टर और बुष्ट में जक्शर में वीडियो बना चुका हूं यह वीडियो देखने काद आपको डिसक्रिप्शन में लिख यानि इस तरीके से आप पता लगा सकते हैं बीना बोल्टेज च्च किये चाए नार्मल टीवियो चाह एंडराइड टीवियो कोई बीटीव है बीना उसे चीक या ei बोल्टेज आप पता लगा सकते हैं वह हमारी कितनी आ면 है अगर हमारी 12 खृए ले है तो सो में से सो परसें समझ चाहिए कि यह जादा चाहिए उसी लिए बीदी बोल्टेज में लगाकर ज्यादा इस्मूथ किया जाएगा और यहीं में अपने सार से सर्कीट में बडा सकती है और देखेए कभी काल आपको तेकट बेखने को मिलता होगा बड़ी पर इंव्या Vd पर भी coil लगी होती है, Vcom पर भी coil लगी होती है, और Vcore-Voltage पर भी तो उसमें कुछ न कुछ बात है, यानि उस हैशाब से उसमें voltage चाये, उस हिसाब से circuit काम करेगी. उसे हिसाब से आपको ट्रेस करके आराम से रिपेयर कर सकते हैं अगर आप लोगों को रिपेयर करना है तो आप लोग आराम से रिपेयर कर सकते हैं या आपको थियोरी के हिसाब से सर्किट के हिसाब से यह देखना होगा अगर माली जे क्वाइल लगा है पैनल होती है पैनल हमारी लाखो परकार की होती है आपको लोगों को रिपियर करना होगा तो ये देखना होगा कि सर्कुट जो है हमारी सर्कुट की से हिसाब से बनी है यानि जो सर्कुट बनी होगी उसी हिसाब से वह मैनेज किया जाएगा और उसी हिसाब सीये translate किया जाएगा रहते कि यह अगर उटेट को देखिये सबसें लुकर तो उसी किया निर्च करने के हिसाब से ब्सक्राइब कर सकते हैंsam अगर को इन डियत कि मैं करते हे दिश्वां होता है को देखिये सांगे मिलता है और गे न embodonn strip तो फियोरी की सबसे circuit जी सबसे बनाई गई होगी उसी सबसे coil हो सकता है या नहीं हो सकता है आपको इससे मतलब नहीं रखना है मैंने वहां रीपियर करने में यह देख लिजीए क्योंकि देखिए जो circuit होती है सबसे circuit कम्पनी अपने अनुसार बनाई होती है जिस सबसे घ्योरी में मैं सबसे circuit को चलना होगा उसी सबसे circuit मेंज किया हो सकता है इस प्रकार से हमारी क्वाइल का मतलब होता है यानि आप इस तरीके से क्वाइल देकर पता लगा सकते हैं कि हमारी 3.3 वोल्ट की पैनल है कि 5 वोल्ट की पैनल है कि 12 वोल्ट की पैनल है तो हो सकता है क्वाइल लगी हो या ने लगी हो क्योंकि कंपनी के अनुसार जी से सबसे BGH वोल्टेज का नि जो हमारी 3.3V होगी और उसमें क्या होगा एक BDD supply क्वाइल के लिए लगी होगी यानि इस प्रकार से आप आराम से पता लगा सकते हैं क्योंकि देखिए 100 में से 100% हमारी क्वाइल का मकसब क्या है क्वाइल का मकसब सिर्फ ही है जो BDD supply यानि BDD supply हमारी 3.3V बनाई जाएगी कि से हिसाब से बनाई जाएगी अगर 3.3V है तो direct 3.3V बना दिया जाएगा और अगर हमारी 5V की पैनल है टेक रेगुलेटर लगा कर 3.3V VDD जनरेट कर लिया जाएगा अगर हमारी 12V की पैनल है उसमें क्या होगा अगर 12V से direct हम 3.3V बनाएगे तो ज्यादा हीट जनरेट जो बंडर और बुष्ट कन्वटर में हमारी 5 कर दोन अगर प्रहएगा इससे पहले माई वीडियो बना चुका होँ आप लोगों को ये समझना है तो आपको यह जानना जरूरी है कि यानि जो क्वाइल हमारी क्यूं लगती है इससे पहले मैं वीडियो बना चुका हूं पैनल आराम से रिप्यर कर सकते हैं, लिखर बग कनोट और बुस्ट कनोट अर्थ नहीं जानेंगे तो आप लोग पैनल नहीं रिप्यर कर पाएंगे इसी में मैं बताना चाहता हूँ मेरा हर चीज़ में वीडियो बन चुका है पैनल के रिपेर कैसे करते हैं नारमल टीवी में साप्टेवर कैसे डालते हैं और सप्लाइज कैसे रिपेर करते हैं क्या होती है यह वीडियो देखने के बाद आपको डिस्क्रेप्शन में लिंक देदेंगे जाकर देख लीजिए गा